तो दोस्तों S-400 खरीदने के बाद एक तरीके से टर्किश एयरफोर्स के लिए दुर्दशा का समय शुरू हो गया। S-400 खरीदने के बाद जहां पे टर्की को अमेरिका के द्वारा F-35 project से बाहर निकाल दिया गया, तो वहीं पे हाल ही में टर्की के तरफ से अमेरिका के सामने F-35 नहीं तो कम से कम कुछ F-16 aircraft देने का गुहार लगाया गया। पर अमेरिका ने भी साफ कर दिया कि F-35 तो भूल जाओ, तुम्हें F-16 भी नहीं मिलेगा। हालांकि उसके बाद टर्की के मीडिया के द्वारा ये जानकारी दिया गया कि टर्की के तरफ से यूरोफाइटर टाइफून के तरफ अपना फोकस केंद्रित किया जाएगा। पर अब बताया जा रहा है कि टर्की राफेल खरीदने के तरफ आगे बढ़ रहा है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि F-35 और F-16 ना मिलने के बाद क्या सच में टर्की के द्वारा राफेल खरीदने के लिए फ्रांस के सामने हाथ फैलाया गया और क्या फ्रांस टर्की को राफेल जैसे एयरक्राफ्ट देगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि Turkish president Recep Tayyip Erdogan जब फ्रेंच प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन के साथ एक टेलीफोनिक कन्वर्सेशन में थे, तब उनके द्वारा फ्रेंच प्रेसिडेंट के सामने राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदने के इंटरेस्ट का जिक्र किया गया। असल में दोस्तों इस बात का खुलासा टर्किश मीडिया के तरफ से ही किया गया है और उनका दावा है कि 16 मई के दिन जब Turkish president Erdogan French president Emmanuel Macron के साथ एक टेलीफोनिक कन्वर्सेशन में थे, तब उन दोनों के बीच में कई तरह के मैटरों के ऊपर चर्चा हुआ, जिनमें यूक्रेन से ग्रेन एक्सपोर्ट से शुरू करके जॉइंट डिफेंस प्रोग्राम और फ्रांस इटली के द्वारा बनाए जाने वाले SAMP/T air defence सिस्टमों को खरीदने को लेकर भी चर्चा हुआ। हालांकि दोस्तों पहले किसी भी न्यूज एजेंसी की तरफ से इन बातों के ऊपर चर्चा नहीं हुआ कि एर्दोगान के तरफ से इमैनुअल मैक्रोन के सामने राफेल का मुद्दा उठाया गया। पर थोड़ी देर के बाद जब एक पूर्व टर्किश मिलिट्री के वरिष्ठ अधिकारी के तरफ से न्यूज में आयोजित एक कार्यक्रम के दरमियान इन मुद्दों के ऊपर चर्चा किया जा रहा था, तब अचानक से उनके तरफ से खुलासा किया गया कि एर्दोगान के द्वारा इमैनुअल मैक्रोन के सामने राफेल के बातों को छेड़ा गया और एक तरीके से राफेल को खरीदने का इंटरेस्ट जताया गया। हालांकि दोस्तों टर्किश मीडिया के तरफ से जब राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर चर्चा शुरू हुआ, तब उन सवालों को भी दोहराया गया जो बेसिकली F-16 related था। आपके जानकारी के लिए बता दूं कि टर्की के द्वारा F-35 project में जो इन्वेस्ट किया गया था, उसके बदले में टर्की अमेरिका के सामने 40 नया F-16 wiper एयरक्राफ्टों को देने का प्रस्ताव रखा था। मतलब एक तरीके से टर्की अमेरिका से 40 नया F-16 एयरक्राफ्टों को चाहता था। साथ ही साथ इस प्रोजेक्ट के अंदर टर्की अपने बेड़े के पुराने 80 F-16CD वेरिएंटों को भी मॉडर्नाइज करने के लिए अमेरिका का मदद चाहता था। हालांकि टर्की के इस प्रस्ताव को एक तरीके से अमेरिकी प्रेसिडेंट जो बिडेन के तरफ से समर्थन तो दिया जा रहा है, लेकिन अमेरिका के जो लॉ मेकर्स है वो संपूर्ण रूप से इसके विपक्ष में है। हालांकि दोस्तों लग रहा है कि अमेरिकी प्रेसिडेंट जो बिडेन के तरफ से चाहे जितने भी प्रयास किया जाए और जितने भी टर्की के पक्ष में इन एयरक्राफ्टों को बेचने के बातों को रखा जाए, नहीं लग रहा है कि अमेरिका इन एयरक्राफ्टों को बेच सकेगा और अधिक चांस यही है कि अमेरिका के लॉ मेकरों के तरफ से इसे संपूर्ण रूप से ब्लॉक कर दिया जाए। हालांकि दोस्तों बताया जा रहा है कि टर्किश प्रेसिडेंट और फ्रेंच प्रेसिडेंट के बीच में टेलीफोनिक कन्वर्सेशन से करीबन 2 दिन पहले अमेरिका के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के तरफ से एक लेजिस्लेशन को पास किया गया और ये बताया गया कि किसी भी तरीके के F-16 एयरक्राफ्टों के ट्रांसफर या फिर सेल को अमेरिकी एडमिनिस्ट्रेशन के सर्टिफिकेशन से पहले ना किया जाए। हालांकि ये अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी और अन्य संस्थाओं के लिए काफी क्रिटिकल होगा, क्योंकि इसमें एक बड़ा शर्त यह है कि एयरक्राफ्ट किसी भी तरीके का कोई भी अनऑथोराइज्ड फ्लाइट ग्रीस के ऊपर ना करे। मतलब अगर टर्की के द्वारा एयरक्राफ्टों को खरीदना है तो ये सुनिश्चित करना होगा कि इन एयरक्राफ्टों को किसी भी तरीके से ग्रीस के ऊपर फ्लाई ना किया जाए। हालांकि इसे लेकर टर्किश एक्सपर्टों की तरफ से बताया जा रहा है कि अमेरिकी एडमिनिस्ट्रेशन कभी भी इस तरीके के सेल का अप्रूवल इसलिए नहीं देगा क्योंकि ग्रीक लॉबी के कारण अमेरिकी एडमिनिस्ट्रेशन को ये डर है कि उनके कांग्रेसुअल वोट कम हो जाएगा। हालांकि टर्किश एक्सपर्टों की तरफ से भी बताया जा रहा है कि F-16 एयरक्राफ्टों के सेल या फिर F-16 एयरक्राफ्टों को मॉडर्नाइज करने को लेके कांग्रेस कभी भी अप्रूव नहीं देगा। मतलब दोस्तों सिंपली टर्की के सामने ये साफ हो चुका है कि अमेरिका से किसी भी तरीके के एयरक्राफ्ट मिलने का संभावना फिलहाल टर्की के सामने नहीं है और इसी कारण टर्की को अब दूसरा रास्ता तलाशना पड़ेगा। हालांकि इन्हीं कारणों की वजह से कुछ दिन पहले टर्किश मीडिया में यह भी चर्चा में आया था कि टर्की शायद यूरोफाइटर टाइफून खरीदे, पर अचानक से राफेल एयरक्राफ्टों का जब चर्चा बढ़ा है तब एक सवाल ये भी है कि क्या फ्रांस टर्की को राफेल एयरक्राफ्ट बेचेगा, क्योंकि फ्रांस की तरफ से ऑलरेडी राफेल एयरक्राफ्टों को टर्की के सबसे बड़े प्रतिद्वंदी कहे जाने वाले ग्रीस को बेचा गया है और इवन देखा जाए तो ग्रीस और फ्रांस के बीच में क्लोज डिफेंस टाई है। इवन फ्रांस के द्वारा टर्की के खिलाफ ग्रीस को भी कई सारे मुद्दों में समर्थन दिया जाता है। हालांकि दोस्तों टर्किश एक्सपर्टों के मन में भी इसे लेके एक भय है। टर्किश एक्सपर्टों का कहना है कि ऑलरेडी ग्रीस और टर्की के जो टेंशन है इसमें फ्रांस ग्रीस के पक्ष में है और फ्रांस के तरफ से टर्की को ही काउंटर करने के लिए ग्रीस को करीबन 24 राफेल एयरक्राफ्टों को बेचा गया है, जिनमें करीबन 6 एयरक्राफ्ट जनवरी 2022 तक ग्रीस को हैंडओवर भी कर दिया गया है। हालांकि दोस्तों इसके अलावा खबर यह भी है कि ग्रीस के इन राफेल एयरक्राफ्टों को ही काउंटर करने के लिए टर्की की तरफ से भी प्रयास चलाया जा रहा है और एक तरीके से कतर एयरफोर्स के जो राफेल एयरक्राफ्ट है उसके सहारा लेकर टर्की अपने पायलटों को अभ्यास भी कर रहा है और राफेल एयरक्राफ्टों को कैसे काउंटर किया जा रहा है इसे लेके प्रैक्टिस भी कर रहा है। टर्की और कतर के बीच में जो समझौता है उसके मुताबिक कतर के द्वारा टर्की में करीब करीब 36 जेट को डिप्लॉय किया गया है और साथ में 250 पर्सनल्स को भी डिप्लॉय किया गया है। हालांकि दोस्तों इन जेटों में कितना राफेल है इसका कोई खुलासा नहीं हुआ। और दोस्तों रिपोर्ट में यही बताया जाता है कि ये डिप्लॉयमेंट एक ट्रेनिंग के मुताबिक करीबन 5 साल के लिए है और एग्रीमेंट को संभावित 1 साल और एक्सटेंड किया जाए। दोस्तों ये एक तरीके से टर्की को राफेल के खिलाफ अपने आप को मजबूत करने को लेकर तैयार तो करता है, लेकिन इससे फ्रांस नाराज हो सकता है क्योंकि ये एयरक्राफ्ट फ्रांस का है और दूसरी तरफ कभी भी कोई देश ये नहीं चाहेगा कि जिन देशों को एयरक्राफ्ट बेचा गया है वो एयरक्राफ्ट किसी अन्य देश में डिप्लॉय हो जिसके साथ एक तरीके का मतभेद है। दोस्तों टर्की और फ्रांस के बीच के जो मतभेद है इसके बारे में शायद ही आप लोगों को बताना जरूरी होगा, क्योंकि आप सबको पता ही होगा कि जब फ्रांस में कुछ धार्मिक मुद्दे को लेके बातें उठाता तब टर्किश प्रेसिडेंट के तरफ से काफी बढ़ चढ़ के बयान दिया गया था और एक तरीके से फ्रेंच प्रेसिडेंट को काफी बुरा भला भी कहा गया था। हालांकि डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप में इस तरीके के बातों का कोई महत्व नहीं रहता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे ग्रीस एक बहुत बड़ा मैटर है जो कि राफेल एयरक्राफ्टों के सेल के बीच में आ सकता है। दोस्तों इसके साथ बड़ा सवाल ये भी है कि टर्की F-16 के जगह में जिन राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदने का सोच विचार कर रहा है, क्या ये F-16 एयरक्राफ्टों के जगह ले सकेगा? तो आपके जानकारी के लिए बता दूं तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि राफेल एयरक्राफ्ट बाखूबी F-16 के जगह ले सकता है। इवन देखा जाए तो F-16 से भी ये एयरक्राफ्ट करीब करीब एक जनरेशन आगे है। टर्की के पास जो F-16 aircraft है वो असल में 3.5 जनरेशन के एयरक्राफ्ट है, जबकि F-16 एयरक्राफ्टों के सबसे मॉडर्न वेरिएंटों को आप 4th generation के एयरक्राफ्ट कह सकते हैं। दूसरी तरफ अगर राफेल एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो राफेल असल में 4.5 जनरेशन के एयरक्राफ्ट है और ये कई तरीके के ऐसे फीचर्स से लैस है जो F-16 एयरक्राफ्टों के पास नहीं है, जैसे कि सेमी स्टेल्थ होना और परमाणु हथियारों को कैरी करने का क्षमता। दोस्तों राफेल एयरक्राफ्टों को एक तरीके से काफी स्टेल्थ एयरक्राफ्ट कहा जा सकता है। हालांकि ये 5th generation के एयरक्राफ्टों के बराबर का स्टेल्थ नहीं है, लेकिन किसी भी 4th generation या 4++ जनरेशन के एयरक्राफ्टों के मुकाबले में ये अधिक स्टेल्थी है। दूसरी तरफ फ्रांस के द्वारा इन एयरक्राफ्टों को जिन जिन हथियारों से लैस किया गया उन हथियारों का जवाब नहीं, चाहे वो air to air missile Meteor हो या फिर air to ground missile Scalp हो। इन एयरक्राफ्टों को माइका मैजिक जैसे एयर टू एयर मिसाइलों से भी लैस किया गया है और हैमर जैसे खतरनाक तरीन बॉम्ब को भी ये कैरी कर सकता है। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इन एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले active electronical scan array radar को दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन और सबसे आधुनिक AESA radar के रूप में भी देखा जाता है और राफेल एयरक्राफ्टों के इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम तो इन एयरक्राफ्टों के जान माना जाता है। दोस्तों हालांकि राफेल एयरक्राफ्ट ऑलरेडी टर्की को एक बार सबक सिखा चुका है, जब इजिप्शियन एयरफोर्स के राफेल एयरक्राफ्टों के द्वारा टर्की के बेसेस के ऊपर हमला किया गया था, तब टर्की के ना एयर डिफेंस सिस्टम इसे काउंटर कर सका और ना ही टर्किश एयरफोर्स के F-16 इन एयरक्राफ्टों के खिलाफ डिप्लॉय हो सका। हालांकि दोस्तों एयरक्राफ्टों के ये खासियत एटलीस्ट ये साफ कर देता है कि खाली राफेल एयरक्राफ्ट टर्की के F-16 एयरक्राफ्टों के जगह ही नहीं ले सकता, बल्कि बाखूबी ढंग से इन एयरक्राफ्टों के जगह लेने के साथ साथ टर्की के लिए कई तरीके के थ्रेट को न्यूट्रलाइज कर सकेगा। पर दोस्तों हमें नहीं लगता है कि फ्रांस टर्की को राफेल एयरक्राफ्ट जैसे एयरक्राफ्टों का सप्लाई करेगा, क्योंकि यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि खाली ग्रीस ही एकमात्र फैक्टर नहीं है, बल्कि बताया जा रहा है कि इराक भी फ्रांस से करीब करीब 14 राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहता है, जिसका मेन मकसद है टर्की के F-16 एयरक्राफ्टों को काउंटर करना। बताया जाता है कि कुर्दिश विरोधी गुटों को ढूंढने के चक्कर में और उनके ऊपर हमला करने के चक्कर में आए दिन टर्किश F-16 aircraft उत्तरी इराक के क्षेत्र के अंदर घुसपैठ कर रहा है और इससे इराक काफी अधिक परेशान है और इन एयरक्राफ्टों को काउंटर करने के लिए ही राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदने का प्रस्ताव इराक के द्वारा फ्रांस के सामने रखा गया है और बताया जा रहा है कि एक तरीके से फ्रांस की तरफ से इसे लेकर क्लियरेंस दे दिया गया है और फ्रांस जल्द ही इराक को राफेल एयरक्राफ्ट बेच सकता है। हालांकि इसके अलावा अगर देखा जाए तो इराक एक ऐसा देश है जो फ्रांस से हथियारों को खरीदता भी है और फ्रांस के साथ अच्छा रिश्ता भी रखा है, जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इराक का ये मानना है कि राफेल एयरक्राफ्ट ही है जिसे अगर लिमिटेड संख्या में भी खरीदा जाता है तब भी ये टर्की के F-16 एयरक्राफ्टों को सबक नहीं सिखा सकता है, बल्कि टर्की को संपूर्ण रूप से इस क्षेत्र से दूर भी रख सकता है। हालांकि दोस्तों टर्की की तरफ से यूरोफाइटर टाइफून जैसे एयरक्राफ्टों के संभावनाओं का भी जिक्र किया जा रहा है, लेकिन फिलहाल टर्की जिस सिचुएशन में फंसा हुआ है और जिस तरीके से टर्किश प्रेसिडेंट एर्दोगान ने टर्की का छवि यूरोप में बनाया है, इसके बाद यूरोप के काफी सारे देश टर्की को लेकर नाराज है और शायद ही कोई देश टर्की के पक्ष में फिलहाल कोई एयरक्राफ्टों के सेल में है। और यूरोफाइटर टाइफून को अगर देखा जाए तो ये तो कई सारे देशों के कंसोर्शियम के द्वारा जॉइंटली बनाया हुआ है। ऐसे में अगर किसी एक देश एयरक्राफ्टों को बेचने के विपक्ष में हुआ तो टर्की के लिए यूरोफाइटर टाइफून के सपना भी चूर चूर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।